हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो हम GOC के क्वेश्चंस कर रहे हैं जो कि JEE Main January attempt में आए गए थे आए थे। ओके, इसके काफ़ी कुछ मैं अप्रैल में भी जो आए थे वे अपलोड कर चुका हूँ GOC के और पिछले भी और दूसरे चैप्टर्स के। जरूर गाइस एक बार Playlist जो सेक्शन है Chapterwise में सब कुछ अपलोड कर चुका हूँ, प्लीज़ एक बार जरूर चेक करें। सो फिलहाल में हम स्टार्ट करते हैं। Increasing order of stability of the resonance structures is, देखिए जब भी आपको रेजोनेंस स्ट्रक्चर के स्टेबिलिटी के क्वेश्चंस आते हैं उसमें देखिए रूल्स तो काफ़ी कुछ होते हैं कि कभी कहीं कुछ लगा दे कहीं, लेकिन इसमें एक मैं आपको रूल्स बताऊंगा, अगर उसको रूल्स को ऑर्डर में आप फॉलो करेंगे तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले मैं इनके जो है स्ट्रक्चर्स हैं इन सबके बना देता हूँ। सो ये हो गए ए बी सी डी के स्ट्रक्चर्स। नाउ अब एक चीज देखिए, ये कुछ रूल्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं। जैसे सबसे पहले आपको अगर किसी ए और बी स्ट्रक्चर है और एक स्ट्रक्चर में ज्यादा नंबर ऑफ बॉन्ड्स हैं तो वो ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। ये इसमें होता है कि देखिए नंबर ऑफ बॉन्ड जितने बनते हैं स्टेबिलिटी एनर्जी रिलीज होती है और बेसिकली स्टेबिलिटी बढ़ती है। तो इस बेस पे इसमें आपको ऑर्डर में फॉलो करना है कि अगर आपका ए और बी फर्स्ट रूल से ए ज्यादा स्टेबल आ रहा है और लास्ट सपोज फोर्थ रूल से बी ज्यादा स्टेबल आ रहा है तो आपको हमेशा फर्स्ट रूल पहले अप्लाई करना है, इसका मतलब ए ज्यादा स्टेबल होगा। तो आपको ऑर्डर में फॉलो करना है, ठीक है, ये समझ में आया। तो अगर आप देखेंगे पहला है मोस्ट नंबर ऑफ बॉन्ड्स, तो अगर इसमें आप इनके नंबर ऑफ बॉन्ड्स कैलकुलेट करोगे, जैसे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो इस वाले में टोटल फोर्टी फिफ्टीन बॉन्ड्स आ रहे हैं। सिमिलरली इन सब में देखो तो इसमें फिफ्टीन आ जाएंगे, इसमें सिक्सटीन आ जाएंगे और इसमें भी फिफ्टीन बॉन्ड्स आ जाएंगे। तो इसके अकॉर्डिंग मैं कह सकता हूं कि जो मेरा डी स्ट्रक्चर है, because most number of bonds में ज्यादा है, उसके अकॉर्डिंग इसमें स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा है। तो मैं क्या हो गया कि डी सबसे ज्यादा स्टेबल हो गया, करेक्ट। नाउ ये डी हो गया तो इसको फिलहाल हटा दो। अब देखना है ए बी ए एंड सी में। सेकंड रूल है ऑल कंप्लीट ऑक्टेट होना चाहिए सभी एटम्स का। और उसमें क्या है बेसिकली कि अनचार्ज जो स्ट्रक्चर है वो चार्ज स्ट्रक्चर से ज्यादा स्टेबल होता है, लेकिन इसमें तो सभी चार्ज है तो इससे कभी आप नहीं देख पाएंगे। अगला, like charges at distance position पे होने चाहिए और अनलाइक नियरर पोजीशन पे होने। जैसे देखिए फॉर एग्जाम्पल ए और बी दो स्ट्रक्चर्स हैं और इसमें अगर पॉजिटिव पॉजिटिव यहाँ पे है और बी में पॉजिटिव पॉजिटिव यहाँ पे है तो डिस्टेंस पोजीशन में मैं कह दूंगा बी ज्यादा स्टेबल है। एंड सिमिलरली अगर पॉजिटिव नेगेटिव क्लोजर है ए में और पॉजिटिव नेगेटिव दूर है बी में तो मैं कह दूंगा ए ज्यादा स्टेबल। तो बेसिकली ये फंडा लगता है। ओके, तो इसमें अगर आप देखेंगे प्लस और नेगेटिव के बीच में कितने बॉन्ड का डिस्टेंस है, वन टू एंड थ्री का। ओके, इसमें देखें तो पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में वन टू थ्री फोर फाइव का। ओके, इसमें आप देखिए वन टू थ्री का, तो मैं कह दूंगा कि सी इसमें इन दोनों से कम स्टेबल है। ओके, तो यहां के अकॉर्डिंग मेरा सी सबसे लेस स्टेबल हो गया। ओके, अब देखिए फिलहाल इसको हटा भी देते हैं। देखिए रूल्स तो कुछ भी लगा सकते हो कि जैसे इसमें देखेंगे पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव के ऊपर भी है। जैसे अगर आप यहाँ पे मेरे रूल्स के अकॉर्डिंग भी देखेंगे, मैंने यहाँ लिखा हुआ भी है कि जो आपका नेगेटिव इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट में पॉजिटिव चार्ज है अनस्टेबल होता है, लेकिन मेरा ऊपर वाले से ही बेसिकली यहाँ से ही रूल बन रहा था, तो मुझे स्टेबिलिटी ऑर्डर में आगे देखने की जरूरत क्या है। समझ रहे गाइस, इस रूल को आप फॉलो करेंगे तो कभी भी दिक्कत नहीं होगी। अब मुझे ए एंड बी में देखना है, ए और बी का देखते हैं, देखिए one two three one, sorry one two three, तीन का डिस्टेंस है, तो यहाँ से नहीं हो रहा है। नेगेटिव चार्ज और इलेक्ट्रोनेगेटिव पे होना चाहिए, पॉजिटिव चार्ज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव स्टेबिलिटी डिक्रीज करता है। तो अगर देखेंगे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों कार्बन कार्बन पे है, तो इस वाले रूल से मैं कुछ ज्यादा डिसाइड नहीं कर पाऊंगा। लास्ट है कि अगर ये भी ना हो रहा हो, अब देखो कि जो स्टेबिलिटी है कार्बोकैटायन की वगैरह और ये बेसिकली कैसे डिसाइड हो रही है। तो अगर आप इसमें इन और इसमें देखेंगे कि यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ ये पॉजिटिव चार्ज है और ये काफी माइनस, ये जो है इलेक्ट्रॉन खींच रहा है इसकी तरफ। ओके, सिमिलरली ये भी आपका, हालांकि इस पे जो लोन पेयर है लेकिन माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, और इससे क्या होगा, ये भी इलेक्ट्रॉन इस पे डिक्रीज कर रहा है, समझ रहे हैं। तो कुल मिला के जो electron density charge density decreasing हो रही है। और लेकिन इसमें अगर आप देखोगे जो क्योंकि ये प्लस डेल पॉजिटिव चार्ज है, अब देखिए एक चीज देखिए, ये डेल पॉजिटिव चार्ज है, विजिबल पॉजिटिव चार्ज है, तो इसका अफेक्ट हमेशा ज्यादा होता है देन दिस, इसके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से, समझ रहा है मेरी बात। लेकिन इस केस में अगर आप देखोगे ये डेल पॉजिटिव चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ खींच रहा है, तो नेगेटिव चार्ज ये बेसिकली डिक्रीज कर रहा है, इधर ये इंक्रीज कर रहा था, ठीक है, इधर ये डिक्रीज कर रहा है मैं मानता हूं, लेकिन ये ज्यादा इंक्रीज कर रहा है, इसका जो इफेक्ट है इसके कंपैरिजन में ज्यादा होता है। अब ऐसे ही इसमें ये ज्यादा, इसमें भी ये माइनस आई इफेक्ट शो कर रहा है, ये इंक्रीज कर रहा है पॉजिटिव, लेकिन अगर आप इसको और इसको कंपेयर करोगे ये इफेक्ट ज्यादा कर रहा था, यानी समझ है, तो मतलब आई होप आप समझ रहे होंगे गाइस मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। तो ये ज्यादा अनस्टेबल कर रहा था इसको, इसमें क्या है ये डिक्रीज कर रहा है ज्यादा, इसमें ये क्या है इंक्रीज कर रहा है कम पॉजिटिव चार्ज को। तो मैं रफली एक आइडिया ले सकता हूं, ठीक है, बी मेरा ज्यादा स्टेबल होना चाहिए देन ए, समझ में आएगा। तो यहाँ पे हो गया आपका बी देन ए। गाइस इसमें बस रूल्स को आप फॉलो करेंगे तो आपको काफी हेल्प हो जाएगी। तो इसका जो फाइनल आंसर है गाइस, इसका है D then B then A and C. I hope guys आपको समझ में आया होगा। कोई दिक्कत हो तो दोबारा से रूल्स को फॉलो करें और क्वेश्चंस इसी रूल से सॉल्व करें तो आपको काफी हेल्प होगी। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Given below are two statements, one is labeled as assertion and the other is labeled as reason.
सो असर्शन है basically benzene is more stable than the hypothetical cyclohexatriene. So देखिए इसमें क्या है कुल मिला के, देखिए बेंजीन का स्ट्रक्चर ही होता है, ओके। और हालाँकि देखिए अब साइक्लोहेक्साट्राइन में क्या बोल रहे हैं कि ये वाला स्ट्रक्चर आप एज्यूम करके चले, ठीक है। अब ये हो गया सी सी डबल बॉन्ड, अब सब पे एच एच हो गए। अब आप कहेंगे कायदे से तो ये भी स्ट्रक्चर आपका बेंजीन से ही रिजेंबल कर रहा है, लेकिन इसमें हाइपोथेटिकल इसलिए ही बोला है कि लेट जस्ट सपोज कि जो भी प्रॉपर्टीज बेंजीन की होती है, जैसे ये कंजुगेशन में है, कंजुगेशन साइक्लिक कंजुगेशन में होने की वजह से जो ये जो डबल बॉन्ड का कैरेक्टर है वो बेसिकली सिंगल बॉन्ड और डबल बॉन्ड के मिडिल का होता है, कि it is neither a single bond and neither a double bond, मतलब ये बेसिकली ये वाला बॉन्ड बोलते हैं, करेक्ट। तभी तो हम इसमें जब आप करते हो तो रिंग कह देते हैं कि जो इसका पाई बॉन्ड का कैरेक्टर है वो between, uh, single and double bond का, करेक्ट। लेकिन इसमें आप ये कह रहे हैं कि नहीं, डीलोकलाइजेशन या आप, अ, कॉन्जुगेशन बेसिकली नहीं हो रही है और ये डबल बॉन्ड के डबल बॉन्ड ही है, करेक्ट। तो ऑब्वियसली देखिए guys, benzene is more stable than hypothetical cyclohexatriene, ये ट्रू स्टेटमेंट है and this is true statement because of, देखिए काफी रीजंस होते हैं। पहला रीजन तो ये है कि ये जो स्ट्रक्चर है एक एरोमेटिक स्ट्रक्चर है इटसेल्फ, और एरोमेटिक भी है, इसके भी काफी रीजंस हो जाते हैं कि जैसे four N plus two pi electrons हो गए, ओके, तो आप four N plus two pi electrons तो इसमें भी है। दूसरा प्लेनर स्ट्रक्चर हो जाता है, करेक्ट। अब तीसरा जो मेन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रूल है, पी, देखिए प्लेनर तो ये भी हो गया, लेकिन जो तीसरा एरोमेटिसिटी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है is cyclic conjugation. Cyclic conjugation का मतलब जो ये वो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये बेसिकली ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, डीलोकलाइजेशन हो रहा है बेसिकली पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड का, समझ रहे हैं, ठीक है। तो यही जो डीलोकलाइजेशन हो रहा है पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड का, जिसकी वजह से मेजर इफेक्ट डिफरेंस आ रहा है इस स्ट्रक्चर में और सेकंड स्ट्रक्चर में, इसी वजह से ये स्ट्रक्चर एरोमेटिक हो जाता है और ज्यादा स्टेबल हो जाता है। दूसरा एक और भी हो जाता है गाइज, देखिए क्या होता है कि जो नेगेटिव, मैंने क्या बोला कि जो ये वाला पी, इसमें तो जो डबल बॉन्ड का कैरेक्टर है वो, अ, बेसिकली ये वाला ही है, डबल बॉन्ड वाला। इस वाले में जो डबल बॉन्ड का कैरेक्टर है वो ये है, डीलोकलाइज्ड है, नेगेटिव चार्ज बेसिकली रिंग के ऊपर उ-, कम हो गया, समझ रहे हैं। और उससे क्या होगा, क्योंकि जो कार्बन पॉजिटिव चार्ज के न्यूक्लियाई है वो ज्यादा अट्रैक्ट कर सकते हैं इस पाई क्लाउड को, और वो क्योंकि ऑब्वियसली क्लाउड जो कार्बन का न्यूक्लियस है पॉजिटिव चार्ज है, positive charge negative, smaller negative charge को ज्यादा टाइटली बाउंड करके ज्यादा अच्छी तरह से होल्ड कर सकता है रादर देन दिस।
ओके, और क्योंकि ज्यादातर प्रॉपर तरीके से होल्ड कर सकता है, स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो बेसिकली ये एक्सटेंडेड एक्सप्लेनेशन है। जो देखिए ये जो बाद की लाइन है वो एक्सटेंडेड एक्सप्लेनेशन है ऑफ डीलोकलाइज्ड पाई इलेक्ट्रॉन्स का ही, कॉन्जुगेशन का बेसिकली। ओके, सो आई होप आपको सेकंड स्टेटमेंट भी समझ में आ गया होगा। तो delocalized pi electron cloud is more attracted strongly by the nuclei, this is a true statement also, reason भी करेक्ट हो गया जो मैं आपको समझा चुका हूं। तो इसका मतलब both A and R correct and R is correct explanation of A. Option number 1 is your correct answer. Next question देखते हैं, which of the following conformations will be the most, most stable. देखिए कंफर्मेशन अगर आपने पढ़ी होगी, स्टेबिलिटी आपने पढ़ी है, तो ये, ये वाला जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है one of the easiest example दिया हुआ है। देखिए सबसे पहली बात तो ये है, जब भी आप कंफर्मेशन की बात कर रहे होते हैं तो जो जैसे इन, क्योंकि ये बल्कि इस पूरे स्ट्रक्चर में जो मिथाइल है ये, ये बल्कि ग्रुप्स है, तो इन ऑर्डर की ये स्टेबिलिटी के लिए जो ये दोनों पोजीशंस होती हैं, बल्कि ग्रुप्स होते हैं basically, they should be at anti positions. एक अगर यहाँ पे है तो दूसरा इसके बेसिकली अपोजिट होना चाहिए, उसकी वो, आ, तभी उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, करेक्ट। और ये जो अपोजिट पोजीशन पे या ये वाले लेस स्टेबल नियरर वाले क्यों होते हैं, because of ये वाले केस में लेस, जो आपका वंडर वॉल है और टोर्जनल स्ट्रेन है वो लेस होता है, ठीक है। अगर आप इसमें देखेंगे तो ये वाला जो ऑप्शन है इसमें अपोजिट पे है, इसमें थोड़ा डिस्टेंस पे है, लेकिन देखिए, एम ई और एच बराबर बराबर में हो गए, एम ई और एच ये हो गए, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। तो ये वाले नहीं होंगे। सिमिलरली इसमें क्या है, फिर भी थोड़ा बहुत नियरर है। आई होप गाइज आपको समझ में आ गया होगा। और, और जो आपका ऑप्शन नंबर 2 है इसी वजह से करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In sulphur estimation 0.47 gram of an organic compound gave इतना gram of barium sulphate, the percentage of sulphur in the compound is. देखिए गाइस इस टाइप के जब भी क्वेश्चन आते हैं, ये क्वेश्चन है ना बेसिकली सिमिलर है जो आप परसेंटेज ऑफ कार्बन या परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन का एस्टिमेशन करते हैं, तो सेम बेसिस पे आपको परसेंटेज ऑफ सल्फर का एस्टिमेशन का फॉर्मूला होता है। जैसे परसेंटेज ऑफ जब आप कार्बन निकालते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है, अभी पूरे गौर से सुनिए गाइस, 12/44 multiply by weight of CO2 produced and divide by weight of organic compound into 100, correct. Now weight of, uh, carbon निकाल रहे हो तो उसका एटॉमिक मास, CO2 का एटॉमिक मास, समझ रहे हैं, इसका एटॉमिक मास और इसका, इसमें इसका एटॉमिक मास हो जाता है, डिवाइड बाई ये। सिमिलरली जब हाइड्रोजन का एस्टिमेशन करते हो तो H2 gas का होता है बेसिकली इसमें ना, तो 2 डिवाइड बाई 18 इंटू क्या हो जाएगा, H2O basically produce होता है उस केस में, तो weight of H2O divide by weight of organic compound into 100, तो ये इसका हो गया, ये इसका हो गया, समझ में H2। Similarly on the same lines जब आप, आ, सल्फर का निकालते हैं तो इसमें क्या हो जाएगा, सल्फर का एटॉमिक मास 32 डिवाइडेड बाय बेरियम सल्फेट जो प्रोड्यूस हुआ, आ, ये into weight of barium sulphate, यानी इसका एटॉमिक मास क्या हो जाएगा बेरियम सल्फेट का, B A S O four, barium का क्या हो गया 137, सल्फर हो गया 32 एंड ऑक्सीजन कितना होगा सिक्सटीन इंटू फोर यानी 64, ये हो जाएगा 233। तो सिंपल यहाँ 233 कर दे और weight of organic compound into 100। Okay guys, इतना समझ में आया? तो अब इसी फॉर्मूले को आप यूज करके एस्टिमेशन आराम से निकाल सकते हो। परसेंटेज एस कितना हो गया, इतना ग्राम आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया है यानी 0.471, कितना बेरियम सल्फेट प्रोड्यूस हुआ 1.4439, यहाँ क्या हो जाएगा 32 डिवाइड बाय 233 इंटू 100, और जब इस पूरे को सोल्व करते हो आप तो 42.10% आ जाएगा, जो आपका आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली 42, नियरेस्ट नीचे पूछा है। Okay, and this is your correct answer. Direct formula use करेगा गाइस, टेंशन मत ले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The isomeric deuterated bromide with molecular formula this having two chiral carbon atom is. अब देखिए ये सब के स्ट्रक्चर देखने और आपको कायरल एटम्स, कार्बन एटम्स देखने हैं। सबसे पहले इनके स्ट्रक्चर ये देखिए। ओके, सो ये हो गया पहला 2 ब्रोमो 2 ड्यूट्रोब्यूटेन, करेक्ट। सो इसमें 1 2 3 4 समझ आया ना, स्ट्रक्चर बना लें। तो अब इसमें देखिए ये तो कायरल सेंटर नहीं है, this is a chiral centre, क्योंकि सारी वैलेंसीज इसकी डिफरेंट आ रही है। ओके, सिमिलरली इसमें देखिए ये कायरल सेंटर नहीं है, this is a chiral centre. Okay, तो 1 हो गया। अगेन तीसरे में अगर आप देखेंगे तो ये दो एच है, ये तो नहीं हुआ, ये वाला आपका ये भी कायरल सेंटर नहीं होगा, नो कायरल सेंटर हियर। समझ में आ गई। अब फोर्थ को देखेंगे तो ये वाली भी एक कायरल सेंटर हो गया and this is also a chiral centre, तो इसमें कितने होंगे, 2 कायरल सेंटर्स। आंसर क्वेश्चन में क्या पूछा था, having 2 chiral carbon atoms, यानी ऑप्शन नंबर 4, तो 4 is your correct answer. Next question देखते हैं, identify the correct order for the given property of four following compounds. अब देखिए बॉइलिंग पॉइंट और डेंसिटी है हैलाइड्स की। सबसे पहले बॉइलिंग पॉइंट्स का मैं बताता हूँ। देखिए जब भी आप कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड का बॉइलिंग पॉइंट ऑर्डर देखना हो, हालांकि इस पर मैंने एक बहुत अच्छी तरह एक वीडियो बनाई हुई है, उसको सर्च करके देखिए, GOC वाली Playlist में मिल जाएगी आपको। देखिए जब भी आप बॉइलिंग पॉइंट देखना है तो सबसे पहले तो आपको आईएमएफ फोर्सेस देखनी होती है। उसमें आईएमएफ में जैसे अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है उसका फिर दूसरा क्या, अगर इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग से हम नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं तो क्या डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन है, और जो तीसरा है अगर इससे भी नहीं हो रहे हैं तो वंडर वॉल। उसके बाद दूसरा होता है मोलिक्यूलर वेट का, कि अगर मैं आईएमएफ फोर्सेस से नहीं डिसाइड कर पा रहा हूं तब मुझे नीचे आना है मोलिकुलर वेट पे, ज्यादा मोलिकुलर वेट ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट। अगर इससे भी नहीं डिसाइड कर रहा हूं तब मुझे नीचे आना है शेप ऑफ मॉलिक्यूल, यानी स्ट्रेट चेन वाले कंपाउंड्स हैं जैसे ये वाले हो गए, अगर ब्रांचेस जितनी बढ़ रही हैं तो बॉइलिंग पॉइंट उतना ही डिक्रीज होता जाएगा। सो, इसके अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो आईएमएफ से तो आप इसको नहीं डिसाइड कर सकते क्योंकि hydrogen bonding, dipole dipole attraction सब में सिमिलर ही होगा। आप इसमें इजीली मॉलिक्यूलर वेट से डिसाइड कर सकते हैं। यानी 1 2 1 2 3 1 2 3 4 कार्बन चेन बढ़ रही है और Cl एंड में जुड़ा हुआ है सिर्फ एक हेलोजन, तो ये कह दूंगा this is a correct order. Okay, so पहले बी के बजाय पहले सी वाला देख लेते हैं, डेंसिटी, बॉइलिंग पॉइंट। तो अगर आप इसमें देखेंगे 1 2 1 2 1 2, दो दो कार्बन एटम्स हैं, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे तो जो ब्रोमीन है वो इंक्रीज होती जा रही है, जो नंबर ऑफ ब्रोमीन्स है, तो इसका मतलब मॉलिक्यूलर वेट इसमें बढ़ रहा है और ऑर्डर करेक्ट ऑर्डर में भी बढ़ रहा है। तो इसका मतलब जो ये बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है ये दिस इज ऑल्सो करेक्ट। तो ए और सी तो अब तक मेरा करेक्ट दिख रहा है इसमें, ठीक है। A and C, A and C इसमें दिख रहा है, तो ये अभी काट दो आप, इनकरेक्ट हो गए। अब डिसाइड करेगा आपका डेंसिटी वाला। डेंसिटी में भी सेम वही रूल है गाइस, जितना ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट होगा, क्योंकि मास पर यूनिट वॉल्यूम होता है, तो जितना ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट होगा उतना ही ज्यादा आपका डेंसिटी होगा। तो अगर आप गौर से देखोगे कि इसमें आयोडीन का जो एटॉमिक मास है किस ऑर्डर में होगा, देखिए क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ऐसा ऑर्डर होना चाहिए, लेकिन इसमें बी आर यहां लिखा हुआ है क्योंकि कार्बन सेम भी है। देखिए तो बी आर अगर यहां पे होता, सी एल यहां पे होता, तब this could have been a correct statement, लेकिन यहां इनकरेक्ट हो गया, ये और ये करेक्ट है। अब देखिए गाइस इसमें भी 1 2 3 1 2 3 1 2 3 कार्बन सेम है, लेकिन अगर इसमें देखिए ब्रोमीन क्लोरीन जुड़ा हुआ है, इसमें ब्रोमीन आयोडीन जुड़ा हुआ है, ज्यादा एटॉमिक मासेस के जो हेलोजन है वो यहाँ पे है, तो अगर ये यहाँ पे हो जाता तब ऑर्डर सही होता, लेकिन क्योंकि एंड में लिखा है तो ऑर्डर गलत है। अब ये लास्ट बॉइलिंग पॉइंट का रह गया था, ये तो गलत हो गया, इसको भी देख लेते हैं। देखिए 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4, मॉलिक्यूलर वेट से भी डिसाइड नहीं होगा क्योंकि क्लोरीन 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 सब में सेम है। ब्रांचेस में कहा क्या कहा था, जितनी ज्यादा ब्रांचेस बढ़ेंगी मॉलिक्यूलर वेट आपका उतना ही डिक्रीज होता जाएगा। स्ट्रेट चेन वाले जो ज्यादा होंगे उनका मॉलिक्यूलर, जो उनका बॉइलिंग पॉइंट है ज्यादा होता है। तो देखिए ब्रांचेस बढ़ती जा रही हैं जैसे लेफ्ट से राइट में आ रहा है, और ऑर्डर इसका मतलब ये सही है। तो E is your correct statement. अगर इसमें अगर अभी भी आपको कुछ डाउट रह गया एक्सप्लेनेशन में, तो मेरी जो वीडियो है बॉइलिंग पॉइंट Avesh Chemistry अगर सर्च करेंगे GOC में आपको देख लेंगे एक बार Playlist में, तो आपको आराम से मिल जाएगी और सारे आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, अगर स्टिल आपके रह रहे हैं। Okay, so option number 4 is your correct answer. Next question देखते हैं। Compound that will give positive Lassaigne test for both nitrogen and halogen is. देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि लसाइन टेस्ट क्या है। देखिए सिंपल है, ज्यादा मैं डीप नहीं जाऊंगा। लसाइन जो टेस्ट है आपका to is use to detect the presence of few elements, okay, in organic compound. जैसे या तो नाइट्रोजन हो गया, कोई जैसे हेलोजन हो गया, ओके, जैसे इसमें क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन वगैरह, ओके, या फिर सल्फर अगर आपका प्रेजेंट है, या फिर दोनों एन एंड एस अगर प्रेजेंट है, तो इनकी बेसिकली डिटेक्शन करता है प्रेजेंस को, करेक्ट। अब बेसिकली रूल क्या है इसमें, सिंपल, कि जो भी अगर आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसको फ्यूज्ड सोडियम के साथ रिएक्ट कराया जाता है, पास किया जाता है, जो भी आप यूज करें, लेकिन ऑर्गेनिक कंपाउंड को फ्यूज्ड Na के जो सोडियम है उसके साथ फ्यूज किया जाता है। तो कुछ आपके जो कंपाउंड बनेंगे उसके फर्दर रिएक्शंस होती हैं, उस पर बेस पे आपका ये एलिमेंट से डिटेक्ट होता है। मेन जो आपको इस क्वेश्चन के लिए ध्यान रखना है वो ये है कि अगर सल्फर अगर प्रेजेंट है और सल्फर की अगर आप टेस्ट देख रहे हो और Na के साथ रिएक्शन कर रहा है तो वो Na2S बनाता है। गौर से देखना गाइस इस चीज को, Na2S बनाएगा। सिमिलरली जब आप कोई हेलोजन लेते हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन, जब वो Na के साथ रिएक्शन करेगा तो ऑब्वियसली वो NaX बना देता है, करेक्ट। सिमिलरली जब आप इसमें नाइट्रोजन लेते हैं, ओके, तो जो जब नाइट्रोजन का आप टेस्ट करते हैं, नाइट्रोजन इसमें अलोन टेस्ट नहीं करेगा, जो कंपाउंड है should have a carbon compound also, समझ रहे? अगर नाइट्रोजन में जैसे फॉर एग्जांपल NH2 NH2 है तो इस टाइप का कंपाउंड नहीं चाहिए उसको। फॉर एग्जांपल CH2 NH2 अगर लिखा हुआ है तो कार्बन शुड बी प्रेजेंट अगर आपको नाइट्रोजन टेस्ट करना है लेसाइन टेस्ट में, ये इंपॉर्टेंस है। तो क्योंकि जब ये Na के साथ करता है तो जो आपका NaCN बनता है बेसिकली। सो सेम अब इस पे ही जब आपको सल्फर और नाइट्रोजन दोनों आपकी प्रेजेंस देखनी है कि किसी कंपाउंड में दोनों प्रेजेंट है, तो उसमें सल्फर कार्बन भी जरूर, नाइट्रोजन तो Na के साथ करके वो NaSCN बना देता है। तो आपको गौर से देख रहे हैं, जब सल्फर खाली या हेलोजन खाली देखना होता है तो कार्बन नहीं प्रेजेंट है, लेकिन जब आपको नाइट्रोजन देखना है तो carbon should be present in organic compound, और जब आप नाइट्रोजन और सल्फर को बोथ को देख रहे हो तब भी carbon should be present because यहाँ NaCN बन रहा है। इतना समझ में आ रहा है गाइस आपको? सो, अगर ये समझ में आ गया है तो ठीक है, हेलोजन अगर प्रेजेंट है तो हेलोजन अगर Cl है तो मैं कह सकता हूँ ठीक है इनमें से हो जाएगा। लेकिन जब आप नाइट्रोजन की प्रेजेंस देख रहे हो, नाइट्रोजन की प्रेजेंस के लिए कार्बन इज मस्ट, तो इस, इस इसमें कोई कार्बन नहीं है, इसमें कार्बन है और इसमें कार्बन नहीं है और इसमें कार्बन नहीं है, तो इकलौता आपका कार्बन किसमें है, इस वाले कंपाउंड में, तो यही मेरा करेक्ट आंसर हो गया और यही प्रेजेंस बताएगा both nitrogen and halogen. I hope guys आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the correct order of acidity of the protons marked A to D in the given compounds? Okay, so इसका जो कंपाउंड है ये इसको मैं एक बार दोबारा से रीड्रॉ कर देता हूँ, सारे जो बॉन्ड्स हैं वगैरह वगैरह एच है प्रॉपर्ली दिखा देता हूँ। सो, इस कंपाउंड में अगर आप देखेंगे मैंने डी सी बी ए ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया। देखिए क्या होता है, जो स्ट्रॉन्ग एसिड है और स्ट्रॉन्ग एसिड का जो कंजुगेट बेस होगा वो वीकर बेस होगा, ठीक है। सिमिलरली अगर कोई वीक एसिड है तो उसका जो कंजुगेट बेस होगा वो स्ट्रॉन्ग बेस होगा। सो अगर इन सबको देखें तो इसी के रूल के अकॉर्डिंग तो देखिए सबसे पहले तो स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको दिख ही रहा है ये कार्बोक्सिलिक एसिड्स है और यहाँ पे इन सब में जितने भी H बन रहे हैं ये कार्बोक्सिलिक एसिड इजीली रिमूव कर देगा OH, क्योंकि O नेगेटिव आ जाएगा अगर आप इसको H को रिलीज कर देंगे, और यहाँ पे जो O नेगेटिव है वो बेसिकली नेगेटिव चार्ज यहाँ डीलोकलाइज हो जाएगा और this will be a weaker base. और इससे क्या कह देंगे कि अब ठीक है नेगेटिव चार्ज की जो डेंसिटी है वो कम हो गई, तो जो एच ए ये वाला हाइड्रोजन है एच सी वो बहुत ज्यादा इजीली रिमूव हो जाएगा, यानी एच सी शुड बी जो सबसे ज्यादा हाईली एसिडिक है। ठीक है, इस क्वेश्चन में इसका तो कोई पंगा नहीं है, मेन है अब इन हाइड्रोजन्स के ऊपर कि कैसे डिसाइड करोगे। अब अगर आप डी को, बी को और इस वाली पोजीशंस को देखते हैं तो इसमें लेट जस्ट से कि मैं इस डी को निकाल देता हूं, गौर से देखना गाइस आप, अगर मैं इन्हें इस डी को निकाल दिया, मैं यहां डी लिख देता हूं, या फिर इस को निकाल देता हूं, इसको मैं बी लिख देता हूं, और लेट जस्ट से कि मैंने इसको भी एक साथ नहीं निकाला, अलग अलग स्ट्रक्चर में निकाला है, ठीक है, बस ये मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि कंफ्यूजन ना हो। ओके, अब इसमें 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 देखिए, ये जो कंपाउंड है रेजोनेंस हो रहा है इसका अंदर भी और इसके साथ भी, इसमें रेजोनेंस है अंदर भी, इसके साथ कुछ नहीं हो रहा है, बस ये जो ट्रिपल बॉन्ड है ये मैं ये कह सकता हूँ थोड़ा बहुत इसका माइनस आई इफेक्ट हो रहा होगा तो डिक्रीज कर रहा होगा नेगेटिव को, इसके ज्यादा कुछ नहीं। और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है ट्रिपल बॉन्ड पे, और यो कि जो कि देखिए ट्रिपल बॉन्ड सी एच जो ये एच है ये हाईली एसिडिक होता है। वो क्यों होता है? Because percentage S character triple bond में फिफ्टी परसेंट है, जितना ज्यादा परसेंटेज एस कैरेक्टर होगा उतनी एसिडिटी इन सब की इंक्रीज हो जाती है, तो ये एसिडिक इस वजह से हो जाता है। ठीक है, अब देखिए मैं सारे को एक साथ समझाऊंगा आपको, आपको कंफ्यूज नहीं होना, बहुत गौर से सुनना है। इसमें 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 मैं जब ऑर्डर लिखूंगा तो I would say कि जो डी है वो ज्यादा एसिडिक है देन बी एंड ए। वो रीजन बीइंग, अब देखिए अभी आपको मैं गौर से समझाऊंगा, अभी फिलहाल के लिए समझते रहिए। इसका रेजोनेंस इसमें आप कह रहे हो, लेकिन इसका रेजोनेंस इसके साथ भी है, ये समझ रहे हो। अब मैं कहूंगा कि इसमें और अगर इसमें देख रहे हो तो हालांकि इसमें रेजोनेंस अंदर है, लेकिन एक फैक्टर होता है इंपॉर्टेंट जिसकी वजह से ये वाला जो एसिडिक कैरेक्टर है इसका इससे ज्यादा हो जाता है, वो अभी मैं बताता हूं। देखिए अगर आप गौर से देखेंगे इसको और इसको, सिंपल अभी आपको ऐसे ड्रॉ कर लीजिए, ये वाला जो कंपाउंड है ये वाला, सिर्फ इसको देख रहा हूं मैं, ये किस तरह का दिख रहा है कि जैसे टोलुइन से, टोलुइन से मैंने एक H निकाल लिया और टोलुइन को सी एच टू नेगेटिव बना दिया। ये वाला क्या है, H C triple bond C H था और मैंने एक H निकाल लिया और H C triple bond C negative निकाल लिया। देखिए अगर आपको मैं ये कहूं कि टोलुइन ज्यादा एसिडिक है या आपको इथाइन ज्यादा एसिडिक है, ऑब्वियसली आप किसको बोलोगे, इसको बोलोगे ये, ये ज्यादा एसिडिक है, मोर एसिडिक है, समझ रहे हैं? लेकिन अगर आप इसमें अगर आप सोचोगे कि रेजोनेंस बढ़ रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो ये ज्यादा एसिडिक होना चाहिए, ऐसा नहीं है ना गाइस। तो इस अगर आप फंडे को यूज करते हो ना, ज्यादा अंदर डीप गए हुए, तो इसके अकॉर्डिंग आपको खुद ही दिख रहा है कि अब ये वाला जो ग्रुप है, देखिए इस सबको तो आप छोड़े भी, इस वाले ग्रुप के अकॉर्डिंग तो आपको ये समझ में आ रहा है कि एसिडिक ज्यादा ए है देन बी, ओके, ए ज्यादा एसिडिक है देन बी। अब व्हाट अबाउट इसका A and D, A and D में मैंने डी को ज्यादा स्टेबल क्यों बोला, वो इसलिए गाइस, अगर आप गौर से देखेंगे इस वाले स्ट्रक्चर्स में ये नेगेटिव चार्ज, ये वाला जो पार्ट है, ओके, ये तो टोलुइन टाइप का दिख रहा है, लेकिन आप एक गौर से एक चीज मिस कर रहे हैं कि ये जो नेगेटिव चार्ज है वो एक्स्ट्रा रेजोनेंस में इधर ओ पे भी जा रहा है, ओ पे नेगेटिव चार्ज ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव पे आ रहा है और ये ज्यादा इजीली कंपैरेटिवली इसके ये इजीली रिलीज कर देगा। तो हैंड्स ये वाला स्ट्रक्चर बना। आई होप गाइज आपको गाइज ये वाला जो फंडा है वो क्लियर हो गया होगा। देखिए बहुत तरीके हो जाता है एक्सप्लेन करने में, मल्टीपल कंसेप्ट्स को आपको जब एक साथ अप्लाई करोगे तो आपको दिक्कत हो-, नहीं होगी। और प्लस इस चीज को कि अच्छा ये वाला कंपाउंड है, इसमें आपको समझ में आ गया होगा। अगर मैं किसी बंदे को कहूंगा कि टोलुइन ज्यादा एसिडिक है और एस, या इथाइन आपका ज्यादा एसिडिक है, वो इजीली बोल देगा कि H C triple bond C H में एच इजीली कर देगा। तो why not you are applying this same concept here. समझ में आया गाइस आपको? तो इसके अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया is option number 4। Next question देखते हैं, the most stable carbocation for the following is. देखिए एक बात इस चीज को, इस क्वेश्चन में आपको ये देखनी पड़ेगी कि जो ये रिंग है ना, ये डबल बॉन्ड सिंपल रिंग है, ये सारे के सारे साइक्लिक कंजुगेशन में नहीं है, ठीक है। मतलब अगर आप वो वाला कंसेप्ट लगाना चाह रहे हैं कि जिसमें ये वाला कंसेप्ट होता है एन एच टू, और जो आप ये वाला कह देते हैं कि जो प्लस एम है इफेक्ट है वो इस पोजीशंस पे ज्यादा होता है, ठीक है, और यानी कार्बोकेटायन अगर इन पे होंगे वो ज्यादा स्टेबलाइज होंगे, तो you are wrong here because इसमें साइक्लिक कंजुगेशन नहीं है। लेकिन एक चीज देखिए इसमें सिंपल, इसको इस तरह से ट्रीट करिए कि जैसे सी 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 इस तरह हो, यहाँ पे आपने एन एच टू डाल दिया, समझ रहे? अगर ये दो कंपाउंड है देखिए इस तरह के, एक पे तो प्लस चार्ज यहाँ पे है, एक पे प्लस चार्ज यहाँ पे है, तो ऑब्वियसली, और देखिए डबल बॉन्ड है, कंजुगेशन में होने चाहिए, ठीक ऐसे यहाँ लगा देता हूँ, ठीक है। तो ऑब्वियसली आप क्या कहोगे, ठीक है ये ज्यादा स्टेबल यहाँ पे पास में हो गया, इसमें क्या हो गया, ये ऐसे इस तरह से स्टेबल कर रहा है। तो इसका मतलब जब आप ये देखते हो सी सी सी, अगर यहाँ पे सिंगल बॉन्ड ही है, यहाँ प्लस हो गया, लोन पेयर हो गया, क्या अब प्लस एम इफेक्ट लगेगा? नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि कंजुगेशन इज absent in this case. इस केस में सिर्फ और सिर्फ माइनस आई इफेक्ट लगेगा नाइट्रोजन का, लोन पेयर के लिए यहाँ डबल बॉन्ड होना चाहिए, कंजुगेशन होनी चाहिए। अब एक सिंपल फंडा आप देखिए, ये वाला यहाँ पे लोन पेयर है, ओके। अब पहले अब इसको देखिए, नाइट्रोजन के लोन पेयर होने के लिए देखिए NH2 है, ये जो बराबर वाला कार्बन है उस पर double present bond should be present, तभी तो जब ये लोन पेयर ऐसे रीअरेंज होगा तो ये यहाँ पे आ जाएगा प्लस नेगेटिव चार्ज। यहाँ देख कैसे हो जाएगा, ये रीअरेंज होगा तो इस NH2 double bond C single bond C यहाँ नेगेटिव आ जाएगा, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ओवरऑल न्यूट्रल चार्ज हो गया जैसे पहले था, और डबल बॉन्ड भी आपका स्टेबल हो गया, इस तरह से बनता है, ठीक है। तो इस केस में जो बराबर NH2 जिस कार्बन से लगाया उस पर डबल बॉन्ड होना जरूरी है, अदरवाइज अगर नहीं लगा हुआ है, समझ रहे, जैसे इस केस में भी एक में भी छोड़ के भी लग गया तो सिर्फ और सिर्फ माइनस आई इफेक्ट लगेगा। अब इस केस में देखेंगे वो माइनस आई क्या करता है, अनस्टेबिलिटी बढ़ाता है, स्टेबिलिटी नहीं बढ़ाता। सो, इस केस में देखोगे तो ये बराबर वाले कार्बन हो गए, ये इसमें ये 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 एंड ये, इसमें तो भैया कार्बन डबल बॉन्ड पे नहीं है तो प्लस एम नहीं लगेगा, माइनस आई लगेगा, तो ये तो हटा दो। इसमें भी डबल बॉन्ड बराबर में नहीं है, प्लस एम नहीं लग रहा है, सिर्फ माइनस आई लग रहा है, ये भी हटा दो। अब इसमें और इसमें देखिए, इसमें ठीक है यहाँ पे है और इसमें यहाँ पे है, ठीक है, लेकिन अब देखिए प्लस जो चार्ज है और क्या स्टेबलाइज हो रहा है, देखिए प्लस एम इफेक्ट का जो इस पे रोल है वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे होगा, ये बॉन्ड यहाँ पे जाएगा और ये यहाँ पे आ जाएगा। रिजल्ट क्या होगा इसका कि डबल बॉन्ड NH2 ये पॉजिटिव चार्ज है, करेक्ट, यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, ये बन जाएगा। पॉजिटिव चार्ज अभी भी इंटैक्ट है, रिमेन। तो ये अगर ऑन the this पे देखोगे इधर तो ये यहाँ, ये यहाँ, ये यहाँ, करेक्ट। इसका मतलब जो पॉजिटिव चार्ज तक प्लस एम का इफेक्ट जा रहा है, पहुंच पा रहा है, यानी ये यहाँ पे डबल बॉन्ड, ओके, ये डबल बॉन्ड, बस हो गया, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज हो गया, बेसिकली कंजर्व हो गया चार्ज टोटल पॉजिटिव, इसमें प्लस नेगेटिव नहीं हो गया। तो इसका मतलब प्लस एम इफेक्ट का पास इसका सी जो स्ट्रक्चर आपके यहाँ तक पहुंच रहा है। अदरवाइज इस केस में तो आपका बस नाइट्रोजन पे माइनस आई इफेक्ट ही लगेगा, जो भी लगेगा मुझे फर्क नहीं पड़ता। फिलहाल मेरा करेक्ट आंसर इसमें सी ऑप्शन आ गया। आई होप गाइज आपको जो क्वेश्चन है समझ में आया होगा। तो जो correct answer is option number two C. So next question देखते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग रिएक्शन, और आपको बेसिकली ये प्रोडक्ट बताना है, ये ऑप्शंस। देखिए प्रोपेनल एंड मिथेनल को पहले डाइल्यूट NaOH और हीट दिया हुआ है, तो ये रिएक्शन है आपकी एल्डोल कंडेंसेशन की। इस पर मैंने डायरेक्ट एक ट्रिक बताई हुई है, आपको वो जरूर देखना। तो फिलहाल मैं आपको पता ही होगा गाइस एल्डोल कंडेंसेशन का जो भी प्रोडक्ट बनाना होता है आपको मैं डायरेक्ट बता दूंगा। इसमें उसमें देख लेना आप एक बार। तो ये हो गया आपका प्रोपेनल, ओके, ये हो गया मिथेनल। तो जो ये डोनर एटम हो गया, बेसिकली डोनर कंपाउंड हो गया, ये एक्सेप्टर हो गया, कार्बन जी सी डबल बॉन्ड है इसके बराबर अल्फा कार्बन। तो ये दो दो एच हैं और ये इनके बीच में बेसिकली बॉन्ड बन जाता है, एच टू निकल जाता है कुल मिला के जब आप हीट करते हो। तो C H two C double bond C H two ये वाला जुड़ गया इधर, और C double bond O H ये हो गया, ठीक है। इसके बाद आपकी एन ए सी एन के साथ रिएक्शन हो रही है। नाउ ये this is very important reaction guys. एक चीज देखिए यहाँ पे क्या है, ये और डबल बॉन्ड और यहाँ पे वन फोर एडिशन होगा, वन फोर होगा क्यों, क्योंकि देखिए कंजुगेशन में तो सिंपल क्या करेगा सी एन यहाँ पे अटैक करेगा, ये बॉन्ड यहाँ रीअरेंज होगा और ये, ये यहाँ पे ओ नेगेटिव चला जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पे देखिए C H two C C H two C N तो मैंने यहाँ जोड़ दिया। ओके, तो अब ये क्या है, double bond C O negative यहाँ पे हो गया एच। ओके, सो सिंपल आप क्या होगा, देखिए ये नेगेटिव है तो आप इसको एच क्रिएट, एच कर दो, नेक्स्ट में वैसे भी हाइड्रोलिसिस हो ही रहा है, ठीक है। तो देखिए बिफोर फर्दर हाइड्रोलिसिस ये क्या करता है, ये टोटोमराइज होगा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखिए टोटोमराइज कैसे होगा, ये यहाँ पर और ये यहाँ पर आ जाएगा। जैसे ही आप इसको टोटोमराइज करते हैं इसमें कायरलिटी आ जाएगी। Okay, H C H two C triple bond N single bond C double bond O H. देखिए कायरलिटी कैसे आ रही है, ये सी है इधर। अब ये जो सी है एच है, ये बेसिकली कैसे हुआ था, रीअरेंज हुआ था यहां से। अगर ये देखिए इसमें सिंपल स्ट्रक्चर बने थे, अगर ये सी, ये जो देखिए क्या है कि ये एच ऊपर है तो यहां चला गया, एच अगर नीचे होता तो दो तरह के कंपाउंड बन रहे हैं ना बेसिकली। देखिए या तो ये ऐसे हो सकता है इस केस में, या फिर आपका उल्टा भी हो सकता है, समझ रहे हो गाइस कुल मिला के, क्योंकि कायरलिटी इसमें इस तरह से ही आ गई है। ये बहुत ध्यान से सुनिए। देखिए सिंपल क्या है, ये जो स्ट्रक्चर है ये एक प्लेनर स्ट्रक्चर है। ओके, ये प्लेन है, देखिए ये जो स्ट्रक्चर है ये ऐसे प्लेन बन रहा है। ओके, तो सी ये सी एच टू हो गया, ये ये वाला पूरा एक्स मान लेता हूं, और ये हो गया आपका डबल बॉन्ड सी इस तरह से करके। तो अगर मेरा एच जो भी है, एच यहाँ पे जो आया, एच अगर ऊपर जुड़ गया तो ये नीचे चला जाएगा, एच अगर नीचे जुड़ गया तो ये वाला ऊपर चला जाएगा। समझ में आया ना गाइस, क्योंकि टोटोमराइजेशन इंट्रोड्यूस करते ही इसमें कायरलिटी आ गई थी, तो दो तरह के प्लस और लेट जस्ट से माइनस आपके, मैं देखा नहीं है लेकिन दो तरह के आपके कंपाउंड बन गए, यानी रेसेमिक मिक्सचर बन गया गाइस। ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस यहाँ पे।
समझ में आया? रेसिमिक मिक्सचर बन गया। क्यों? क्योंकि ये प्लेनर था, H ऊपर या नीचे कहीं भी आ सकता था। ना फर्दर जब आपने हाइड्रोलिसिस भी किया तो ये जो सी ट्रिपल बॉन्ड एन है, मैंने आपको एक ट्रिक भी बताई है, तो इसको सिंपल हाइड्रोलिसिस हो जाएगा। यहाँ पे तो जोड़ दो तीन एच, यहाँ पे जोड़ दो दो एच, तो ये तो हो गया एन एच थ्री, और ये क्या होगा C O H O H and O H. एक कार्बन पे एक से ज्यादा ओ एच अनस्टेबल होता है तो एच टू निकल जाएगा, और ये किस में चेंज हो जाएगा, C double bond O O H. तो मैं ये कह सकता हूँ ठीक है, ये वाले जो पार्ट्स हैं ये हो गया सी डबल ओ एच, ठीक है। सिमिलरली इधर सी डबल ओ एच, लेकिन अभी भी कायरल सेंटर वाला जो रेसमाइजेशन वो रिमेन इंटैक्ट सेम है। तो इसी वजह से गाइस इसमें रेसमिक मिक्सचर है, बिकॉज ऑफ ये वाला जो मैंने आपको कंसेप्ट बताया। आई होप गाइस आपको अब तक समझ में आ रहा होगा। तो ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है, रेसमिक मिक्सचर में इक्वल अमाउंट ऑफ प्लस और नेगेटिव होते हैं। जितना अगर ये रोटरी होगा तो वो डेक्स्ट्रो होगा, वो दूसरा लेवो हो जाता है। ओवरऑल जो ऑप्टिकल एक्टिविटी है वो जीरो हो जाती है। तो ऑप्टिकल ये नहीं होगा। Racemic mixture and gives a gas with saturated NHCO3। Yes, जब भी आप आर सी डब्ल्यू एच अगर आपका ग्रुप प्रेजेंट है और N A H C O three से रिएक्शन हो रही है तो एच सी ओ थ्री का जो नेगेटिव है इसको ले लेता है, R C double O N A बन जाएगा, एच टू सी ओ थ्री बन जाता है। H two C O three is unstable, तो H two O plus C O two आप कह सकते हो रिलीज हो गई। ओके, तो इसी वजह से यह क्या है, it gives a gas of C O two ये हो गया। तो ये this is your correct option. Optical active नहीं है तो ये घट गया। Racemic mixture and is neutral नहीं, बिकॉज सी डब्ल्यू एच है तो एसिडिक नेचर का हो गया ना। ओके, सो आई होप आपको समझ में आया होगा। ये वाला जो कंसेप्ट मैंने बताया गाइस ये बहुत जरूरी है, इसी वजह से रेसिमिक मिक्सचर बनाया। एक बार दोबारा देखिएगा अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो। Option number two is your correct answer. Next question देखते हैं। एन ऑर्गेनिक कंपाउंड ये shows optical activity and gives N2 gas on treatment with H N H HNO2. The compound reacts with this produces a compound which is soluble in KOH. देखिए गाइस सिंपल है, जब भी कोई कंपाउंड आपका HNO2 से रिएक्शन होगा तो मतलब इसका मतलब क्या है कि वो प्राइमरी अमाइन है, और जब वो HNO2 से रिएक्शन करता है तो we know RN2 positive बन जाता है। ओके, और फर्दर जब रिएक्शंस होती है तो आर पॉजिटिव और N2 गैस रिलीज हो जाती है। ओके, ये डाइजोटाइजेशन वाली रिएक्शंस है, तो मुझे पता है कि ओके प्राइमरी अमाइन होना चाहिए RNH2 ये रिएक्शन देने के लिए। अगेन PHSO2Cl जो आपका कंपाउंड हो गया, ये हो गई आपका हिंसबर्ग टेस्ट। ओके, तो हिंसबर्ग टेस्ट में क्या हो गया, ये वाला जो कंपाउंड है वो ये, ओके, तो इसके साथ पहले रिएक्शन होके क्या होता है कि जो कंपाउंड बनता है सपोज ए, दूसरे बात उस कंपाउंड को अगर KOH से रिएक्शन करके सोल्यूबल एक सॉल्ट बनता है जो ओके डिजोल्व हो जाता है। सोल्यूबल अगर कंपाउंड बन रहा है, मतलब पीपीटी बन रहा है जो कि सोल्यूबल है इन KOH, इसका मतलब वो एक प्राइमरी अमाइन है। नाउ अब तक दोनों रिएक्शन से आपको ये तो पता लग गया कि ये प्राइमरी अमाइन ही होना चाहिए। ओके, तो ये भी कट गया, इससे ये भी कट गया, प्राइमरी अमाइन नहीं है, ठीक है, ये टर्शियरी है, सेकेंडरी है, ये भी प्राइमरी है, अब नाउ ये भी प्राइमरी है। इसमें अब देखिए गौर से कि ये तीसरा एक जो कंडीशन दी हुई है, ऑप्टिकल एक्टिविटी होनी चाहिए इसमें। इसमें अगर ये वाला कार्बन देखोगे, एक H जुड़ गया तो ये एक ऑप्टिकली एक्टिव है, कायरल सेंटर है, तो दिस इज ऑप्टिकली एक्टिव, बल्कि इसमें नो कायरल सेंटर, इसका मतलब दिस इज इनकरेक्ट। सो ये सारे जो कंडीशंस मिला के क्या हुआ, आपका जो ऑप्शन नंबर फोर है is your correct answer. Next question देखते हैं। In Dumas method for the estimation of N2, the sample is heated with copper oxide and the gas evolved is passed over. देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। देखिए डुमास मेथड की एक मैंने अगर क्वेश्चन आपको सोल्व करना है उसकी ट्रिक भी अपलोड की हुई है, Avesh Chemistry Dumas method search करना आपको दिख जाएगा। लेकिन ये बेसिकली क्वेश्चन थियोरेटिकल एस्पेक्ट पे है। देखिए सिंपल क्या है कि जब भी कोई आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जिसमें आपको नाइट्रोजन एस्टिमेट करना होता है, तो उसको क्या होता है, कॉपर ऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराती है इन द एटमॉस्फेयर, हीट किया जाता है basically in the atmosphere of carbon dioxide. तो कुछ गैसेस रिलीज होती है जैसे N2, CO2 हो गया, फिर उसके बाद H2O भी, H2O भी होता है उसमें, और कॉपर भी होता है। इन सबको क्या करते हैं कि अगेन हीट किया जाता है, पास किया जाता है कॉपर गेज के साथ और कलेक्ट किया जाता है ओवर आपका KOH सॉल्यूशन। तो उसमें N2 गैस आपकी डिटरमाइन किया जाता है क्योंकि बाकी जो CO2 वगैरह है वो डिसोल्व हो जाती है। तो ऐसे ये तो मेथड है। तो लेकिन जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि sample is heated with copper oxide and the gas evolved is passed over, this is copper gauge. I hope guys आपको समझ में आएगा। सिंपल थियोरेटिकल बेस था। Option number four is your correct answer. Next question देखते हैं। In the following halogenated organic compounds the one with maximum number of chlorine atoms in its structures is. इन सब का देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको स्ट्रक्चर पता होना चाहिए तभी क्वेश्चन कर पाएंगे। स्ट्रक्चर बना लीजिए और देखते हैं। सो ये स्ट्रक्चर्स हो गए इन सबके, मैंने उनके नीचे लिख दिया। अब देखेंगे तो मैक्सिमम नंबर इसमें कितना है, टू, इसमें इसमें हो गए सिक्स, इसमें थ्री एंड अगेन इसमें थ्री। तो मैक्सिमम नंबर है पूछा तो यानी option number two will be your correct answer. Next question देखते हैं। Resonance in carbonate ion is. देखिए ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बनाए हुए हैं जिसका आप रेजोनेंस हाइब्रिड बना सकते हो कार्बोनेट आयन का। और इसका मतलब क्या है कि जो कार्बन पे जो ऑक्सीजन है ये हो गए तीन, और इन पे जो नेगेटिव, जो बेसिकली नेगेटिव चार्ज है ये दो, ये ऐसे डीलोकलाइज्ड है। ओके, और इस पे ओवरऑल चार्जेस दो नेगेटिव हो गए। इन ये स्ट्रक्चर हो गया आपके कंट्रीब्यूटिव स्ट्रक्चर्स, कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स, ओके, कुछ भी बोल दें, ये हो गया आपका बेसिकली रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर हो गया। ओके, सो, देखिए क्या होता है कि जो ये डिफरेंट कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स हैं, कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स हैं, these are hypothetical. ये सिर्फ और सिर्फ ये रिप्रेजेंट करता है कि जो नेगेटिव चार्ज है वो आप ऐसे अरेंज हो सकता है, ये ऐसे हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है और यहाँ पे भी हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ जो आपका इलेक्ट्रॉन है, जो, जो, जो नेगेटिव चार्ज है वो कैसे कैसे आप इसको बेसिकली डीलोकलाइज कर सकते हो। ओवरऑल जो रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर होता है वो रियल है, वो रियलिटी में आप जब आप एक्सपेरिमेंट में देखते हो आपको ऐसे ही दिखेगा कि जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है वो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ठीक है। तो दिस इज रियल और दिस इज मोर स्टेबल, अगर आप कहें कि ये ज्यादा रियलिटी क्लोज है, स्टेबल है then this, because these are not real. Okay, सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखें। पहला ऑप्शन है all these structures are in dynamic equilibrium with each other. देखिए जो इक्विलिब्रियम होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ये आप कह रहे हैं इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि रेट ऑफ जो फॉरवर्ड रिएक्शन है रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन के इक्वल हो गई और दोनों के दोनों जो कंपाउंड है एक स्थिति में एग्जिस्ट कर रहे हैं किसी रिएक्शन में, यानी जितना ये प्रोड्यूस हो रहा है उतना ये प्रोड्यूस हो रहा है, जितना ये डिक्रीज वगैरह वगैरह, मतलब रेट फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों सेम है, लेकिन एग्जिस्ट दोनों में कर रहा है। पहली बात तो अगर यही अगर आप कंसेप्ट लगाओगे इस स्टेटमेंट में तो यहीं पे ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि पहली बात तो ये सारे स्ट्रक्चर्स क्योंकि रियल भी नहीं है और एक साथ एग्जिस्ट भी नहीं कर सकते। आप ये कह सकते हो कि इसमें ये लेट जस्ट से कि नेगेटिव चार्ज यहाँ पे हो रहा है, अगले में मैं कह सकता हूँ नहीं नहीं ये नहीं हो रहा, शायद ऐसे भी मैं कर सकता हूँ या ऐसे भी कर सकता हूँ। ये इंटर कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं, समझ रहे हैं? ये ये नहीं है कि ये रेजोनेंस जल्दी जल्दी जैसे होता है ना कि फॉर एग्जाम्पल कि जैसे ये नेगेटिव चार्ज है अब यहाँ चला गया फिर वापस आ गया फिर यहाँ आ गया फिर वापस आ गया, ऐसे नहीं है। ये बेसिकली सिर्फ और सिर्फ एक रिप्रेजेंटेशन है सिर्फ इलेक्ट्रॉन क्लाउड को, इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट करने का, लिखने का, ठीक है। ये रियलिटी में नहीं है, तो डायनेमिक इक्विलिब्रियम में नहीं है, ये एग्जिस्ट ही नहीं करते, ठीक है। It is possible to identify each structure individually by some physical और केमिकल मेथड. अगेन इनकरेक्ट, बिकॉज जैसे बताया आपको कि ये एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट ही है, रियलिटी में नहीं है। अब क्योंकि थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, रियलिटी में नहीं है, तो इसको केमिकल या फिजिकल मेथड से आप कैसे टेस्ट करेंगे, correct. Again each structure exist for equal amount of time. Again guys वही वही स्टेटमेंट फिर से घुमा फिरा के वही चीज पूछ रहा कि एग्जिस्ट इक्वल ऑफ टाइम। मैंने आपको बताया कि ये इंटर कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ क्या है कि मैं एक बंदे के पास क्या कार्बोनेट का स्ट्रक्चर बना दे तो उसने ऐसे बता दिया, फिर बी बंदे के पास गया कार्बोनेट का स्ट्रक्चर बना दे वो इसने ऐसे बना दिया, सी के पास गया उसने ऐसे बना दिया।
समझ रहे हो आप? ये सिर्फ थियोरेटिकल है, एग्जिस्ट में आप ऐसे नहीं देखेंगे नेगेटिव नेगेटिव को, नेगेटिव को बेसिकली क्लाउड को यहाँ डिस्ट्रीब्यूट होता हुआ देखते हो। ओके, सो ये इंटर कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं, ये थियोरेटिकल नहीं है कि इक्वल अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं। ये तो वो है कि आज मैं उस एक टीचर के पास गया, उसने ऐसे बना दिया, कल मैं बी के पास चला गया था, उसने बना दिया, शाम को मैं उसके पास चला गया, इसने ऐसे बना दिया। तो ये इंटर कन्वर्ट भी नहीं हो रहे हैं कि ये एग्जिस्ट करेंगे, थियोरेटिकल कंसेप्ट है। Carbonate ion has a single structure that is resonance hybrid of the above three structure. Obviously कि this is a real structure जो आप एक्सपेरिमेंट के साथ देखते हो, और इन सब के जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स की जो, अ, प्रॉपर्टीज बेसिकली जो नेगेटिव चार्ज है दिख रहा है यहाँ, यहाँ, तो आप उसको कंबाइन करके एक रेजोनेंस हाइब्रिड का स्ट्रक्चर बना देते हैं, which is more closer to आपके, अ, रियलिटी के। सो आई होप आपको ये समझ में आएगा। इसमें सिर्फ जो आपका ऑप्शन नंबर 4 है इज करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The total number of chiral compound from the compound below is. देखिए पहला देखिए कायरल कंपाउंड बेसिकली आपको ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड देखने, कायरल सेंटर नहीं देखने, ठीक है। तो इसको अगर आप देखोगे आप तो ये हो गया सी डब्ल्यू एच और ये हो गया आपका इधर एच, ठीक है। अब इधर से आप गौर से देखने की कोशिश करेंगे तो ये एक कायरल सेंटर है, क्यों? क्योंकि ये अबव द प्लेन है तो ये बिलो द प्लेन हो गया। अगेन अगर इसमें आप प्लेन ऑफ सिमेट्री ढूँढने की कोशिश करोगे वो भी नहीं मिलेगी, क्यों? अब देखिए लेट जस्ट से ये ऊपर है और ये नीचे है और आप ऐसे इसको काट रहे हो कि सी डब्ल्यू एच को आधा काटेगा, एच को आधा काटेगा और ऐसे बीच में जा रहा है, तो इस साइड ये एच पड़ेगा और इस साइड पी एच पड़ेगा, राइट साइड में ये आधे नहीं होंगे क्योंकि ये प्लेन में है, ठीक है। सो सिमिलरली अगर इस स्ट्रक्चर को आप, अ, स्क्रीन के थ्रू काट रहे हैं, जैसे पी एच आधा कट रहा है, एच आधा कट रहा है, इस केस में सी डब्ल्यू एच ऊपर आ जाएगा पूरा का पूरा, एच नीचे आ जाएगा पूरा का पूरा, तो तब भी प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं आ रही है। तो दिस इज आपका कायरल। दूसरा इसमें अगर आप गौर से देखेंगे ये वाला एक एच हो गया तो this is a chiral centre, ये वाला, ठीक है, और कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, सारी वैलेंसीज डिफरेंट है, this is also your correct answer. Again इसमें देखेंगे ये एच और एच हालाँकि यहाँ जुड़ गया है, ये भी कायरल सेंटर है, ये भी कायरल सेंटर है, but this is a optically inactive compound because of the presence of this plane of symmetry. देखिए यहाँ पे देखेंगे तो ऊपर का भी सेम है, नीचे का भी सेम है, तो ओवरऑल ये प्लस मान लोगे तो अगर ये नेगेटिव मान लोगे, लेट जस्ट से अगर ऊपर को नेगेटिव होगा तो नीचे का पॉजिटिव हो जाएगा, ओवरऑल ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड हो गया, ठीक है। सेम इसमें देखोगे ये सब के सब आपको दिख तो रहे हैं कायरल सेंटर्स, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो प्लेन ऑफ सिमेट्री यहाँ से प्लेन कट जाएगा तो ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आ रही है, तो इस वजह से ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया। सिमिलरली इसमें भी अगर आप देखेंगे कि जो ये आपका कंपाउंड है, देखिए ये क्या है, सी ओ टू नहीं है, C double O O H ही है बेसिकली कुल मिला के, है ना, तो ये और ये सेम है।
तो सेम इसमें ये, हालांकि ये भी कायरल सेंटर ये भी है क्योंकि एच हो गया एच होगा, लेकिन बीच में से कट जाएगा सेंटर, प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई, तो दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट। तो जो आपको करेक्ट ऑप्शंस हो गए ये वाला एंड दिस, तो जो करेक्ट आंसर टोटल नंबर मतलब two is your correct answer. Next question देखते हैं। Given below are two statements. तो पहला है sulfanilic acid gives esterification test for carboxylic group. देखिए ये हो गया आपका जो सल्फेनिलिक एसिड है ये हो गया इस तरह से, ये NH2 है, ओके, और यहाँ पे S double bond O and OH। Esterification के लिए एक तो आपका हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड प्रेजेंट होना चाहिए और दूसरा होना चाहिए आपका ROH अल्कोहल, तो ये मिलके आपका एस्टर बनाते हैं, समझ रहे यानी R C double O O R. लेकिन इसमें ये नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ देखिए ये वाला ग्रुप डबल ओ और ओ एच की वजह से नहीं, ये वाला पूरा ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए। तो obviously this is a incorrect statement. Second है जो सल्फेनिलिक एसिड है गिव्स आपका red colour in Lassaigne test. तो गाइस जैसे मैंने आपको बताया कि जो ये वाला आपका इसमें NH2 भी है और सल्फर भी है, ओके। तो क्या होता है देखिए लसाइन टेस्ट में जब आप नाइट्रोजन एंड सल्फर को टेस्ट करते हो तो फ्यूज्ड जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसमें फ्यूज्ड Na के साथ रिएक्शन करते हो तो NaSCN बनता है, उसके बाद जो बेसिक रिएक्शन होती है, और ये जो बनता है आपका रेड कलर का बनता है कंपाउंड, ब्लड रेड कलर का, ओके। तो इसमें ऑर्गेनिक कंपाउंड में कुछ एलिमेंट जरूरी हैं, नाइट्रोजन, सल्फर एंड कार्बन, ठीक है। तो अगर ये तीनों प्रेजेंट है आप लसाइन टेस्ट यूज कर सकते हो। सल्फर प्रेजेंट है, नाइट्रोजन प्रेजेंट है, कार्बन प्रेजेंट है, तो ये आप इजीली यूज कर सकते हो लसाइन टेस्ट में, समझ है। तो ये भी क्या है, Lassaigne test for extra element detection, this is correct statement. तो आज अब आंसर क्या हो गया, statement one is incorrect but statement two is correct. Okay, next question देखते हैं। Testosterone, which is a steroid hormonal hormone, has the following structure. The total number of asymmetric carbon atoms in the testosterone is, asymmetric carbon basically आपको कायरल सेंटर्स ढूंढने हैं। तो आप गौर से देखेंगे तो देखिए एक ही कायरल सेंटर हो गया, अलग अलग है ऑब्वियसली, एक ये कायरल सेंटर हो गया, ये कायरल सेंटर, देखिए H प्रेजेंट है इधर, इधर ये कायरल सेंटर हो गया क्योंकि यहाँ भी H और सबके सब डिफरेंट है, देखिए H, okay, and this is also chiral centre. इसके अलावा और कोई प्रेजेंट नहीं है कायरल सेंटर्स। ये देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, one two three four five six, six is your correct answer. Next question देखते हैं। All structures given below are vitamin C, okay, most stable of them is. Now guys देखिए इस क्वेश्चन में मैं आपको करेक्ट आंसर बताता हूं पहले और उसको फिर को एक्सप्लेन करूंगा क्यों करेक्ट आंसर है, बिकॉज में बहुत लंबे लंबे स्ट्रक्चर्स हैं तो वो थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, नहीं तो कहीं ना कहीं मिस हो जाता है जो आपका मेन मोटिव होता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है इज ऑप्शन नंबर वन, और वो क्यों है आपको मैं अभी बताता हूँ। देखिए पहली बात तो एक बात आप हमेशा ध्यान रखें कि विटामिन सी में ठीक है, जो इन डाइओल स्ट्रक्चर्स होते हैं वो ज्यादा स्टेबल होते हैं देन आपके कीटो से। मतलब अगर मैं इस स्ट्रक्चर को ऐसे बनाना चाहूं आफ्टर टोटोमराइजेशन, मतलब ये मैंने क्या किया, इसको टोटोमराइज कर दिया, यानी ये डबल बॉन्ड इधर चला गया और एच आपका इधर आ गया और ये आ गया। अब मैं ये कह रहा हूं, देखिए जनरली क्या होता है कि जो कीटो आपका टोटोमर होता है बेसिकली ज्यादा स्टेबल होता है देन इनोल वाले से, लेकिन इस केस में विटामिन सी के केस में ये ज्यादा स्टेबल है, ठीक है, क्यों? Because of the added hydrogen bonding. इसमें क्या है, देखिए ये डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड ये बन गया, लेकिन अगर इस स्ट्रक्चर को आप गौर से देखिए, ठीक है, इसको उसको देखिए ये H है, तो ये जो H और ये O के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ रही है, और जब भी आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ रही है इंट्रामोलिकुलर वो भी वो भी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो गई इस मॉलिक्यूल की, इस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल की, ठीक है। दो चीज हमने देखी कि इस विटामिन सी में एक तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंट्रोड्यूस हो रही है। देखिए एक चीज नोट करिए, हाइड्रोजन बॉन्डिंग विटामिन सी में सिर्फ ये वाली नहीं है, मल्टीपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग्स होती है। ये वाले जो ये वाले ये सब हाइड्रोजन बॉन्डिंग्स देख रहे हैं, लेकिन जो आपका मेन मोटिव है वो सिर्फ और सिर्फ इस पोर्शन पे होना चाहिए, क्योंकि बाकी जितने भी दिख रहे हैं वो सेम ही है वैलेंसी। ये जो स्ट्रक्चर्स है ना, ये पार्ट बस इस पे आपको ध्यान होना चाहिए, बस मेन इस क्वेश्चन को समझने के लिए, ठीक है। तो मैंने बताया कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग इस इसमें आ गई तो इस वजह से मेरा ज्यादा स्टेबल हो गया, ओके। लेकिन अगर आप एक चीज और देखोगे, ये वाला जो स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, ठीक है, इसमें भी आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिख रही है। अब देखिए गौर से गाइस, इस वाले में भी आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिख रही है और इस वाले में भी आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिख रही है। तो वाई मैंने ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कंसेप्ट जो लगा रहा हूं वो इस वाले कंपाउंड में क्यों नहीं लगाया, वो रीजन वो है, देखिए, क्योंकि ये जो आपका टोटोमर बन रहा है, देखिए एक्स्ट्रा एक्सटेंडेड है, देखिए ये जो डबल बॉन्ड है वो यहां पे भी जा सकता है डबल बॉन्ड ओ, और यहां पे भी जा सकता है, जैसे मैंने बताया। तो अगर यहां पे जाता है तो लेट जस्ट से इसके बजाय अगर मैं इस स्ट्रक्चर को ओ एच ऐसे कर दूं और टोटोमर इसका ऐसे बना दूं ओ और ये, तो इसमें क्या हो गया, हाइड्रोजन बॉन्डिंग और टोटोमराइजेशन हो गया कीटो, ओके। सो अब देखिए गाइस, इसको मैंने ऐसे भी लिख सकता था, ओके, लेकिन अगेन ये वाला जो स्ट्रक्चर है वो इसको रिजेंबल कर रहा है, तो वाई नॉट मैंने इसको भी कह दिया स्टेबल या इसको कह दिया। तो देखिए इसलिए नहीं कहा, इस केस में भी यही वाला स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है अनलाइक इस इसके बजाय, बिकॉज इसमें देखिए कॉन्जुगेशन भी हो रही है, ठीक है। देखिए इसमें ये वाला लोन पेयर से ये वाली कॉन्जुगेशन है, ओके। सिमिलरली इस वाले में देखिए ये भी कॉन्जुगेशन हो रही है। अगर इसमें ये जो टोटोमराइज होके ये वाला कंपाउंड बनाया, यानी ये वाला, इसमें सिर्फ ये वाला तो दिख रहा है आपको, लेकिन जो ये वाली थी वो चली गई, तो एडेड कंजुगेशन भी हो गई इसमें। इन सब में देखिए ये वाला तो कट गया, इस वजह से दिखा दिया आपको। इस केस में देखेंगे तो ये वाला मैंने आपको पहले ही बता दिया कि यहाँ पे लोन पेयर है, इसमें ये कंजुगेशन है, अगेन कंजुगेशन कम हो गई, इस वजह से ये हो गया, एक्सटेंडेड कंजुगेशन हो गई इसमें। सिमिलरली इसमें आप देखिए कि ये दिख तो ऐसा ही रहा है कि ये वाला ओ हो गया, लेकिन अगर आप गौर से देखोगे इसमें भी एक कंजुगेशन ये तो हो गई, हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी हो गई, लेकिन ये वाली इसमें ये वाली जो कंजुगेशन थी ये वाली वो ये घट गई, कट गई। तो ओवरऑल अगर आप देखते हो, ये समझते हो, इसमें एच बॉन्ड भी है, टू कंजुगेशन भी हो गए, इसमें एच बॉन्ड है, इसमें एच बॉन्ड है, इसमें एच बॉन्ड है, लेकिन इन सब में देखिए एक कंजुगेशन, वन कंजुगेशन, इसमें एक ही वाला कंजुगेशन, सिमिलरली इसमें भी ओनली वन कंजुगेशन। तो एडेड कंजुगेशन और एडेड हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से इसमें जो डाई इनॉल वाली फॉर्म है इज मोर स्टेबल देन अपनी कीटो फॉर्म में। आई होप गाइज आपको जो क्वेश्चन है वो समझ में आया होगा कि जो आपका ऑप्शन नंबर वन है इज करेक्ट। ठीक है गाइज, सो फिलहाल गाइज इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन थे। Thank you for watching guys. अगर प्लीज़ आपको पसंद आई वीडियो, सॉल्यूशन पसंद आए सब कुछ, प्लीज़ लाइक करें गाइज, सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर करें प्लीज़, इससे बहुत हेल्प मिलेगी हमें। Okay, so thank you, bye.